किसानों के दिल्ली कूच आंदोलन को लेकर राजस्थान से हरियाणा होते हुए दिल्ली को जोड़ने वाले नेशनल हाईवे 48 पर पुलिस की तरफ से सख्ती शुरू कर दी गई है। रेवाड़ी की सीमा में जयसिंहपुरा खेड़ा बॉर्डर पर लगातार सुरक्षा बंदोबस्त किए जा रहे हैं। बैरिकेड्स के साथ पत्थरों के डिवाइडर, डंपर और क्रेन को खड़ा किया गया है। इतना ही नहीं, हरियाणा और राजस्थान दोनों ही राज्यों के पुलिस जवानों को तैनात किया गया है। 2020 में हुए Kisan Aandolan के समय भी दिल्ली की तरफ से बढ़ते समय किसानों ने जयसिंहपुरा खेड़ा बॉर्डर पर डेरा जमा लिया था। कई महीनों तक जयसिंहपुरा खेड़ा बॉर्डर बंद रहा। इस बार राजस्थान से दूसरे राज्यों के किसान इस हाईवे से दिल्ली की तरफ कूच न कर जाएं, इसके लिए पहले ही व्यापक तैयारियां कर ली गई हैं। हरियाणा और राजस्थान के आला पुलिस अधिकारी आपस में तालमेल बनाकर रोज रणनीति तैयार कर रहे हैं। हालांकि पुलिस की तरफ से बैरिकेड जरूर लगाए गए हैं, लेकिन हाईवे पूरी तरह से खुला हुआ है। दरअसल किसानों ने हरियाणा में शंभू बॉर्डर पर खनौरी बॉर्डर के अलावा कुछ अन्य जगह पर डेरा जमा लिया है। राजस्थान की तरफ से कोई किसान जत्थेबंदी दिल्ली की तरफ रुख न कर जाए, इसके लिए रेवाड़ी और राजस्थान पुलिस ने पहले से ही तैयारियां की हैं। बॉर्डर पर केंद्र सरकार की तरफ से भी सीमा सुरक्षा बल की एक बटालियन को मोर्चा संभालने के लिए भेजा है। डीएसपी पवन कुमार ने बताया कि कोई भी गतिविधि जो कानून के खिलाफ हो उसे घटित नहीं होने दिया जाएगा। इसी को ध्यान में रखते हुए पुलिस 24 घंटे बॉर्डर पर तैनात है। पुलिस के जवान पूरी तरह से मुस्तैदी के साथ अपनी ड्यूटी पर तैनात हैं। किसी भी अप्रिय घटना को देखते हुए टुकड़ियां अपना मोर्चा संभाले हुए हैं। साथ लगते राजस्थान प्रदेश की पुलिस भी अपने क्षेत्र में मुस्तैदी के साथ काम कर रही है।